Hello friends, welcome to my channel. मैं दीपानिता आज आपके सामने लाई हूँ एक और नई रेसिपी। मटर के छोले, घुगनी या फिर सूखे मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए क्या क्या चाहिए देख लेते हैं। मैंने सूखे मटर को सात से आठ घंटे तक के लिए भिगोने के लिए रख दिया है। मैंने प्रेशर कुकर में दो सीटी लगाकर मटर को अच्छी तरह से बॉईल कर लिया है। तो ये रहे बॉईल किए हुए मटर। और मुझे साबुत मसाले में चाहिए एक छोटा सा तेज़पत्ता, एक चम्मच ज़ीरा और एक सूखी लाल मिर्च। दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज चाहिए, एक बड़ा टमाटर कटा हुआ और ये मसाला पेस्ट। मसाला पेस्ट बनाने के लिए क्या क्या चाहिए देखते हैं। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर, दो छोटे चम्मच ज़ीरा पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर। और इसको थोड़ा सा पानी डालकर हम एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। मसाला पेस्ट एकदम रेडी है। गरम मसाला एक छोटी चम्मच और आधी चम्मच घी चाहिए हमें। सबसे पहले दो चम्मच सरसों तेल डालेंगे और उसको गरम कर लेंगे। अब मैं डाल दूँगी इसके अंदर साबुत मसाले और उसे दो मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। अब मैं उसमें डाल दूँगी कटे हुए प्याज और इसे भी अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। कि देख सकते हैं प्याज बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर और टमाटर को भी प्याज के साथ अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी।
अब मैं इसमें डाल दूँगी नमक स्वाद अनुसार, ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाए और मसाला पकाने में कम समय लगे। और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसको ढक दूँगी ताकि जो टमाटर है अच्छी तरह से गल जाए। तो चलिए ढक देते हैं। मैं ढक्कन खोल के देखती हूँ कि टमाटर गल गए हैं कि नहीं है। तो टमाटर जैसे कि देख सकते हैं, टमाटर बहुत ही अच्छी तरह से गल चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने पेस्ट, मसाले का पेस्ट बनाया था, वो मैं डाल दूँगी। और इस मसाले को टमाटर और प्याज के साथ अच्छी तरह से पकाएँगे जब तक ना इसमें से तेल निकले। मसाला जल ना जाए इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी और पानी के साथ मसाले को और थोड़ी देर पकाऊँगी। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिया है और पानी के साथ मसाले को थोड़ी देर और पकाऊँगी। मैं अब इसमें थोड़ा सा चीनी डालूँगी। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो इस्तेमाल कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे कि देख सकते हैं मसालों में से तेल निकल चुका है। अब मैं डाल दूँगी वो बॉईल किए हुए मटर और मटर को भी अच्छी तरह से मसालों के साथ पका लूँगी। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी। आपको जितना ग्रेवी पसंद है उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। अब मैं इसे ढक दूँगी। तो चलिए ढक्कन खोलकर देखते हैं।
अब मैं डाल दूँगी इसमें घी। गरम मसाला और इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब मैं लास्ट में डालूँगी धनिया पत्ता। बस मटर के छोले यानी कि घुगनी एकदम रेडी है। पूरी पराठा के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर भुजिया डालकर चाट बना के खा सकते हैं।